अब आप देख रहे हैं बाई भारत माई भारत पर आज हमारे साथ जुड़े हैं माई फ्लेज इंस्टीट के डारेक्टर मिस्टर विश्वजीर गोश और विसस पीयावी ट्रैटर्टरी गोश विश्वजीर गोश की अगर हम बात करें गोश प्रफेशनली प्लेबैक सिंग हैं शुरुवाती दोर में इंजिनिरिंग की पढ़ाई भी की है और माई फ्लेज इंस्टीट के CEO और डारेक्टर भी है और आज माई फ्लेज के जरिए देश के भविश्य को बनाने सबानने का ताम कर रहे हैं वहीं अगर हम मिसेस पीयाली चाटरजी की बात करें तो यह ए माई फ्लेज के जवाब में बोलना चाहूंगा की मेरी एडुकेशन अचुली मैं इंजिनिरिंग बैग्राउंड से हूँ I started as a software developer और उसके बाद आज मी में उसके साथ जुड़ा हूँ मैंने वह एक फील्ड देखा है उस फील्ल को मैंने जीया है उसके बाद सिंगी हमेश मौका मिलता है Bollywood में, Movies में और सिंगेल्स में महाँ पे बिलाने आ रहे है एविशन ऐसी फील्ड है जो मुझे करियर के कुछ दो-तीन साल के बाद मैं इसके टच में आया है और फिर मैंने अपना कमिशरल लाइसंस किया है पालेट का उसके बाद ये मैंने बस एक पैशन क हुआ कि कितनी जरुवत है आज के यूथ को सही गाइडन्स मिलने के लिए सही काइड ओफ अवेरनेस उनको मिले उनको नॉलेज मिले उनको सही रहा दिखाने वाले को मिलना चाहिए जैसे अगर मैं इतने सारी फील्ड में कुछ कर बाया वो इसली क्योंकि मुझे शायद मै आज में इस मुकाम पे हूँ कि मैंने चीजों को इतने डीटेल में देखा है और चीजों के जुड़ा हुआ हूँ उनके एक्सपर्ट के साथ जुड़ा हूँ खुद एक मुकाम पे हूँ तो मैं अब बच्चों को जो हमाई देश का यूथ है उन्हें गाइड करना चाहता हूँ उन्हें सही करियर ओप्शन के बारे में पता चले और फिर वो अपना डिसीशन ले साथ है उन करियर ओप्शन के नहीं यह मेरी कोशिश है अभी तो अगले 10-20 साल मुझे यही फोकस है कि मैं जैसे म्यूजिक में भी और एंजिनेरिंग में भी और एविशन में भी मै जितना जादा लोग साथ जुड सको और उनको इसके बारे में बता सको ताकि वो एक सही डिसीशन ले सके और अपना करियर फ्लारिश कर सके क्योंकि हम जब 18-20 साल के होते है 12 से 12 करते है 12 पास होते है प्लस टू जो बोलते हैं हम लो पी उसी है कुछ तरह स्टेट्स में तो स्किल सेट को अशीव करने के लिए कैसी काईदेंस चाहिए कैसी ट्रेइनिंग चाहिए और किस तरह से हम इंस्टिट्ट्ट चूज़ करें उस चीज़ के लिए सही यह बहुत मैटर करता है आपका पूरा सामने के 20 साल 10 साल का चो करियर है वो इस डिसीशन पर मैटर करता है बयादन करता है कि आपने कारन inwardly इंस्टिट्ट चूज़ किया आपकर मैटर मी मोस्वेर ट्र 45 लीजिशन Immeamikाय और अपको असली चीज़ बता रहा है और लेटस चीज़ बता रहा है आज का जो trend है, it's a Google trend, it's an online social media trend, तो आज के जमाने में information आपके पास finger tips में है, Google में information है, YouTube में आप vlogs लेख सकते हैं, किसी भी फील्ड के लिए, लोग आपके साथ training videos में online share करते हैं, बट आपको choose करना है कि आपका teacher कौन रहेगा, आपको सही से डेली आपके साथ practice कौन करे जा, और आपको वो environment कहां मिल रहा है, तब ही आप अपना career shape up कर सकते हैं, तो जब मुझे ये बात समझ में आया है, एक realization होता है सबको, उसके बार मैंने ये एक मोहीं चलाया है कि मझे लोगों को साथने जोड के इंस्टिउशन्स सेट करने है, डिफरेंट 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 वोकेशनल स्टेडीज में तो हमने 2015 में नीव रखे थी और ये बैंग रोड मैंने स्टार्ट किया था हैड़ ऑफिस और उसके बाद एविएशन से जोड़े जित्ते भी हमारे कोर्से से जैसे काविंग क्रू आज भी लोग को लगता है कि कैविंग क्रू ही है तो कैविंग क्रू है उसके बाद बाद ग्राउं स्टाफ है फिर एविशन रिटेल है और एटू जितने डिपार्टमेंट सब के लिए डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेस क्रेड किये है फिर हमें समझ में आए कि है फोटल मैनजमेंट की इसके जरूवत है इस तरह से एक ग्रूप ऑफ इंस्टूशन बन गया है तो बच्यों को किस तरीके से सोचना चाहिए पने करियर को लेका है यही बताना था सब को कि ये जो स्किल इंडिया कोशल भारत का जो मिशन है इसी मिशन पे हमारा तुमाए फ्लेच इंस्टिटूट और अश्पितालिटी कारीरत रहा है 2015 से और उसके बाद से अभी तक 6-6 साल और इपन इस पर शुके हैं हमने पान आप अच्छे अच्छे एक्रडेशन लिए हैं, एक्रडेशन लिए हैं, सारे जतनी इंडिया की जो टॉप के अच्छे एक्रडेशन लिए जिसने हमें बहुत हैं, हमारे स्टुदेंस को हैं तो अच्छे एक्रडेशन सेक्टर, इंटार सर्विस सेंटर, रिखिया हम भी पहले एरलाइन्स में ही थे और पतल्स में और इवेशन के ही हम काम करते थे वहां पे जब हमने आट-दस साल काम किया अज़ एक्रडेशन के लिए तो हम भी हारिंग करते थे इन बड़ी कंपनी इंडस्ट्री के लिए फिर हमें समझ में आया कि इंडिया में बहुत ज़रूरी है कॉर्परेट ट्रीनिंग पढ़ाना कि कि हम ज़म हारिंग करते थे औ और जो हमें जहिए इंडस्ट्री को चनाने के लिए, जैसे कि हमें बहुत ज़र्दा डिसिप्रिंट लोग चाहिए, प्रोफितिबिलिटियों को समझ में आनी चाहिए, चॉस्ट एफेक्टिवने सोनी चाहिए, इन सब चीजों की जो चुछीजों की जो चाहिए इन सब च कि अब यहां से हम कामने करेंगे, अब हम बूसी तरह से काम करेंगे, तो बहुत बड़ा प्लाटफॉर्म है कि हम एजुकेशन के काम करेंगे, उससे पूरी की पूरी जनरेशन के हार्ट में, के दिल में, उनके माइंड में आप एक इंपक्त बना सकते हैं, क्योंकि इस ता हैं, इंडिया भेरी बिग मार्केट, यहां पर बड़े और इसे चाहिएशन को स्टाबिश किया जा रहा है, सिफेडेशन में ने, आप लेकिया हर सेक्टर में, हर सेक्टर में कस्तुमर सर्विस की अची जोर्थ है, सो यह सब आके इंफ्रास्रुक्चर बना देंगे, इंडिया जैसे हो सकते हैं, अगर हमारे खुद के लोग बड़े रिखे, skilled, profitability जबरेट करने आले माले हो, तो हमें वो गलक इंडिया नहीं बनाना है, तोड़े वी हाव चॉंस उप चूजिए इंडिया और हमें एजुकेशन से और स्केट एंडिया और हमें एजुकेशन से अगर हम बात करें, सबसे हमारा जो सकसेफुल प्रचिलिप कोर्स है, वो एक साग का एड़ान्स दिप्रोमा इनिवेशन मानेजमें इन होस्पिलालिटी है, क्योंकि हम लोग ऐरलाइन के लोग हैं, तो बहुत सारे बच्चे हम से इंस्पाइब हो कर आते हैं, और वो ऐरला जोरा थी को हम आते हैं, और वोधल के कम पर आते हैं, आते हमार शांस रहां सत्राश ची कि रहां मालेज ताक कि एड़ा में ीदेश ज dedication of कि क्ल क्या होगा, कल क्या नहीं होगा?, تو एक सार के कुर्स में हम स्फर्ख सक्ट एक ट एक टार्पेंट में हम से एक तुरिजम एक देपार्पेंट में हम भचे को रेडी कर रहे हैं और इसमें, comes इसके अलावा भी हम बच्चों को पूरी सिंदगी के लिए गूमिंग, इंटनाशनल गूमिंग, कॉर्फिट गूमिंग, सॉफ्ट स्किल जो की आप IAM जैसे इंस्टिूशन में जाके मैं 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 तोपिक्स है, वो तोपिक्स हमने अपने अपने निप्रोमा कोर्स पांट शे साल बढ़के और फिर निकल के और फिर हम वही पोजिशन पे रहें की जॉब कहा मिले की और जॉब कहा तोड़े, वो रास्ता अब हमें शौर्टर विमें अपनाना है, वही पूरा मिशन एशके डिवलाप्मेंट का, कि कम से कम एज में जितनी जल्दी से जल्द कि हम बचों को हमारे देश के यूथ को तयार कर सकें सब बढ़ी कंपनीज में काम करें पेरे, ताकि हमारे देश में प्रफिटबिटी पैसा आए, रेवन्यू जनेरेशन हो इं कंपनीज को, इंटर्न से रेवन्यू हम सब को ऐसा सालरी मिलने वाली है, हमारे बच्छों को सालरी मिलेगी, हम सब की सालरी बढ़ेगी, और क्यापिटा इंकम बढ़ेगा देश का, और देश उन्नाती की तरफ जाएगा, बहुत-बहुत शुक्रिया, मिस्स पियाली चाटर जी खोश और मिस्टर बिश्वजीत खोश, जिन से हमने अवियेशन और करियर को लेके तमा आम जानकारियां हमें मिली हैं, बहुत-बहुत धन्देवाद आप दोनों का